लखीमपुर खीरी सदर कोतवाली क्षेत्र अंतर्गत आर एम ज्ञानदायिनी स्कूल से स्कूली गानगाई बच्चों को छुट्टी के बाद उनके घरों पर छोड़ने जा रही थी। जैसे ही स्कूली वाहन रामपुर स्थित बालाजी दरबार के आगे पहुंची, एक सांड अचानक वाहन के सामने आ गया। वाहन चालक सांड को बचाने के चक्कर में अनियंत्रित हो गई, जिसके चलते स्कूली वाहन सड़क के किनारे बने गड्ढों में जाकर पलट गई। हादसा देखकर आसपास मौजूद ग्रामीणों व राहगीरों ने बच्चों को बाहर निकलने में मदद की। घटना की सूचना पाकर स्कूल प्रबंधन व पुलिस भी मौके पर पहुंची। वह वाहन में सवार सभी बच्चों को सुरक्षित बाहर निकाल घायल बच्चों को 108 एम्बुलेंस उपचार के लिए ओएल मोतीपुर जिला अस्पताल लाए गए, जहां पर घायल छह बच्चों को इलाज हेतु भर्ती किया गया। कुछ देर इलाज के बाद गंभीर रूप से घायल तीन बच्चों को उनके परिवारीजन प्राइवेट अस्पतालों में इलाज हेतु ले गए। स्कूल के प्रबंधक राकेश कुमार वर्मा ने बताया कि स्कूली वाहन में क्षमता से अधिक करीब 20 माइनस बाईस बच्चे सवार थे। छह बच्चों को चोटें आई थी, जिसमें तीन बच्चों को ज्यादा चोट आई। घायल दीपंसी वर्मा उम्र 12 वर्ष, अंश वर्मा उम्र 11 वर्ष, कंचन वर्मा उम्र 15 वर्ष, आराध्या वर्मा उम्र 7 वर्ष, गगन वर्मा उम्र 6 वर्ष, अनन्या उम्र 9 वर्ष। देखिए ये रिपोर्ट।
क्या नाम आपका?
अनिकेत वर्मा कुरैया संजर एक्सीडेंट हुआ स्कूल वैन का।
कहाँ रहने वाले हो? क्या घटना हुई है? कहाँ पे हुआ?
हनुमान मंदिर के थोड़ा सा आगे।
कौन से स्कूल के बच्चे हैं?
R N Gyanadayini inter college लखीमपुर खीरी।
कितने बच्चे सवार थे उस पर?
अब लमसम वैन में बच्चे कितने थे ये तो बीस बाईस बच्चे।
कितने हैं? नाम क्या है?
अरविंद रामा
कहाँ रहने वाले हैं? क्या घटना हुई?
ये वापस जा रहे थे एक्सीडेंट हो गया ना तो ये राजापुर मंदिर के आगे
कहाँ पे? कौन से स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं?
आर एम ज्ञानदायिनी।